नमस्कार दोस्तों, रिसेंटली खबर आई है कि north Korea ने पहला, जी हाँ, पहला न्यूक्लियर cruise missile जो है उसको टेस्ट किया है। ऑल्दो मैं आपको बता दूं कि cruise missile test किया हुआ है north Korea ने, लेकिन यहां पर स्ट्रैटेजिक पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट चीजें बताई गई हैं। ये आप देख पाएंगे, North Korea test first strategic cruise missile with possible nuclear capability. तो इसके बारे में हम डिटेल से समझेंगे कि एग्जैक्टली हो क्या रहा है और इसका इम्प्लीकेशंस क्या हो सकता है, यूएन सैंक्शंस जो लगा था उसका क्या चल रहा है इस समय, काफी कुछ जानने को है। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसके पहले अगर आप UPSC या फिर किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं तो सिंपली आपको हमारे ऐप को डाउनलोड करना है और वहां पर जाकर जितने भी कोर्सेज हैं, चाहे UPSC हो, स्टेट पीसीएस या फिर बैंकिंग, आप उसको अवेल वहां पर कर पाएंगे। चलिए देखते हैं एग्जैक्टली हो क्या रहा है। देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि ये जो भी टेस्ट किया गया है cruise missile का, कोई ये, ये कोई अनयूजुअल टाइप की चीजें नहीं है, लेकिन हाँ, यहां पर आप कह सकते हो जो लॉन्ग रेंज cruise missile है वो पहली बार किया गया और इसमें खासकर ये बताया जा रहा है कि हो सकता है शायद इसके अंदर न्यूक्लियर कैपेबिलिटी हो, तो ये काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है और इसकी जो रेंज होगी वो भी काफी इंपॉर्टेंट हो जाएगी। देखिए, अभी के लिए यहां पर बताया गया है कि जो cruise missile है Democratic People's Republic of Korea, जी हाँ याद रखिएगा ये north Korea नहीं है, it is Democratic People's Republic of Korea, और उनके द्वारा ऑलरेडी जो cruise missile उनके पास था उसका नाम था कुम सॉन्ग थ्री, और ये बेसिकली बेस्ड था सोवियत के एस थर्टी फाइव के ऊपर, और एक प्रकार से ये cruise missile ऑलरेडी, ऑलरेडी उनके पास था, लेकिन पहली बार यहां पर जो लॉन्ग रेंज का cruise missile है वो टेस्ट किया गया है। लॉन्ग रेंज जब मैं कहता हूं तो मोस्ट प्रोबेबली यहां पर 1000 किलोमीटर प्लस की रेंज बताई जा रही है। स्पेसिफिकली मैं बताऊं तो 1500 किलोमीटर के आसपास की इसकी रेंज होगी मोस्ट प्रोबेबली, और ये पहला हो सकता है कि न्यूक्लियर कैपेबिलिटी हो इसके अंदर, ये cruise missile के अंदर न्यूक्लियर बॉम्ब की तरह एक प्रकार से आप कह सकते हो काम करेगा। और यहां पर जो रिपोर्ट वगैरह सामने आए थे उसमें यही बताया गया है कि जो पैक जोंग चॉन है, जो कि एक मेंबर हैं रिपब्लिक ऑफ कोरिया के सरकार के अंदर, उन्होंने इन सारी चीज़ों को देखा और जो भी ऑफिशियल साइंटिस्ट थे उनके सामने यहाँ पर ये टेस्ट को कंडक्ट किया गया है। अब यहाँ पर सबसे पहला तो क्वेश्चन आता है ये cruise missile है क्या, हम, हम इसको लेकर स्पेसिफिकली क्यों चर्चा कर रहे हैं, क्यों ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। देखिए, जब हम cruise missile की बात करते हैं तो ये काफी फास्ट मूविंग गाइडेड बॉम्ब की तरह होता है, मतलब कि एक प्रकार से बॉम्ब है, तो बॉम्ब तो क्या है नॉर्मली आप कहीं से गिरा देते हो, लेकिन यहां पर जब cruise missile है वो काफी तेजी से मूव करता है और ये गाइडेड बॉम्ब की तरह होता है, मतलब आप इसको किसी भी दिशा में गाइड कर सकते हैं और वहां पर जाकर ड्रॉप कर सकते हैं। और खासकर इसमें यह होता है कि लो ट्रेजेक्टरी होती है, अर्थ के काफी पैरेलली नीचे नीचे ये चल रहा होता है, ग्राउंड के पैरेलली चल रहा होता है। और जो रेगुलर वाले आप मिसाइल्स देखोगे उससे कहीं ज्यादा दूर भी ये जा सकते हैं, और इन सभी मिसाइल्स के अंदर इंटरनल गाइडेंस सिस्टम भी होता है, ये एक इंपॉर्टेंट चीज है। और यहां पर थोड़ा सा मैं आपको बैलिस्टिक और क्रूज के बारे में भी जल्दी से बता दूं। देखिए, बैलिस्टिक जो missile है उसकी ट्रेजेक्टरी ये ब्लू कलर में आप देख रहे हो ऐसा देखने को मिलता है। बेसिकली ये ग्रेविटी का भी सहारा लेते हैं। सबसे पहले बैलिस्टिक जो missile है वो आपका काफी ऊपर जाता है, इनफैक्ट एटमॉस्फेयर के भी काफी ऊपर चला जाता है। जैसे आप देख सकते हो ये international space station 400 kilometre above earth है, लेकिन ये जो बैलिस्टिक missile होता है वो कहीं ज्यादा ऊपर चला जाता है, कई बार 1000 किलोमीटर, 10,000 किलोमीटर एल्टीट्यूड सॉरी 1500 किलोमीटर एल्टीट्यूड पर भी वहां पर जाकर ये ग्रेविटी का सहारा लेते हुए ये जस्ट ड्रॉप हो रहा होता है, ठीक है। तो ये इस तरह का ट्रेजेक्टरी देखने को मिलता है और ये सबसे ज्यादा लॉन्ग रेंज आप कह सकते हो। उसके बाद अगर आप देखिए ये जो cruise missile की हम बात कर रहे हैं, ये सबसे पहले थोड़ा सा सहारा लेता है यहाँ पर एक एल्टीट्यूड पर जाने के लिए, लेकिन होता ये एटमॉस्फेयर के अंदर ही है, जो अर्थ का एटमॉस्फेयर है। और आप देख पाएंगे यहाँ पर कहीं पर भी आप इसको गाइड कर सकते हो, अगर बीच में भी कहीं दूसरी तरफ गाइड करना है वो भी गाइड हो जाएगा। इस तरह से गाइड करके आप किसी टारगेट पर जो है उसको ड्रॉप कर पाएंगे। साथ ही साथ एक इंपॉर्टेंट चीज देखने वाली है, सपोज यहां पर टारगेट है और जो एनिमी देश है उसने यहां पर एक रडार सिस्टम लगा रखा है, तो रडार के केस में रडार यूजुअली इस तरह से आपका कैच करता है। रडार जो है आपका ये पूरा एरिया अगर सपोज कवर कर रहा है तो यूजुअली क्या होता है कि बैलिस्टिक missile को वो ट्रैक कर लेता है इजीली, इजी तरीके से। लेकिन यहां पर खासकर आप देख सकते हो काफी लंबे समय तक जो cruise missile उसको ट्रैक नहीं कर पा रहा है, क्योंकि ये ग्राउंड के काफी ज्यादा नजदीक है। हो सकता है कि टारगेट के बहुत नजदीक पहुंचने के बाद यहां पर जो cruise missile है उसको यहां पर डिटेक्ट कर ले रडार जो है, लेकिन तब तक हो सकता है काफी देर हो गई हो और, और वहां पर बॉम्ब आराम से गिराया जा सकता है। तो ये इसका फायदा बेसिकली होता है cruise missile का। और ये बाकी देश इसको देख रहे होते हैं हमेशा कि उनके पड़ोसी देश या फिर कोई आसपास कौन इसको डेवलप कर रहा है, और ये डेवलप करने का मतलब ही यही है एक प्रकार का एग्रेशन दिखाना। और इसमें जितने भी cruise missile अगर आप देखोगे ज्यादातर उसके अंदर small solid propellant rocket booster होता है, ताकि एक एल्टीट्यूड पर जाए, उसको भेजा जा सके और उसके बाद जो उसके अंदर सस्टेनर इंजन है वो टेक ओवर कर लेता है और उसको गाइड करता है। फिर इसके अलावा यहां पर अभी के लिए इतना ज्यादा श्योरिटी नहीं है कि ये जो cruise missile है क्या north Korea ने उसके अंदर न्यूक्लियर वॉरहेड लगाया था कि नहीं लगाया था। खबर तो यही आ रही है लगाया होगा, लेकिन 100% श्योरिटी से नहीं कह सकते। तो अगर सपोज न्यूक्लियर वॉरहेड इसके अंदर लगाया है तो जाहिर सी बात है कि जो आसपास के देश हैं वो बहुत ही ज्यादा परेशान हो जाएंगे, स्पेशली जापान हो गया यहाँ पर, ठीक है, रशिया हो गया, मतलब जितने भी आसपास के देश हैं उनके लिए थोड़ा सा चिंता हो जाएगा। इनफैक्ट यूएस के लिए भी अगर आप देखोगे फिलीपींस के अंदर नीचे यूएस का प्रेजेंस आपको देखने को मिलेगा। तो क्वेश्चन ये आता है कि यूनाइटेड नेशंस ने जो सैंक्शंस लगाया था उसका क्या हुआ। देखिए सबसे पहले तो आपको यह पता होगा यूनाइटेड नेशंस सिक्योरिटी काउंसिल के द्वारा जो सैंक्शंस लगाया गया है north Korea के ऊपर, वो बेसिकली cruise missile के ऊपर नहीं, cruise missile उसके अंदर नहीं आते। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। वो जो सैंक्शन है वो स्पेसिफिक पर्पस के लिए, that is nuclear development programme को कम करने के लिए, न्यूक्लियर डेवलपमेंट प्रोग्राम को खत्म किया जाए, उसके लिए ऐसा कुछ सैंक्शंस यहां पर यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में लगाया है। और खैर अगर हम इसकी बात छोड़ भी दें, उसके बावजूद भी अगर आप देखोगे तो जो सैंक्शंस हैं उसका कितने हद तक जो north Korea है उसने उसका उसने उसको माना है, नहीं माना है, राइट। तो जो उसका न्यूक्लियर प्रोग्राम है वो उसके बावजूद भी बढ़ाया जा रहा है, राइट। अब यहां पर देखना होगा कि ये जो missile टेस्टिंग है क्या ये फर्दर न्यूक्लियर कैपेबिलिटी को एम्पलीफाई करती है कि नहीं। हाँ, अगर ये वाला जो missile है उसके अंदर न्यूक्लियर होगा और ये 1500 किलोमीटर के टेस्ट को कंप्लीट कर लिया है तो डेफिनेट सी बात है कि न्यू जो north Korea है उसके अंदर और भी ज़्यादा कैपेबिलिटी आ गई है, जिसको लेकर इंटरनेशनली अगर आप देखोगे तो काफ़ी चीज़ें चेंज हो सकती हैं। अब क्वेश्चन ये आता है कि what does it mean from an international perspective. International perspective से देखिए तो north Korea ऐसा क्यों कर रहा है। एक तो इस समय अगर आप करंट का कॉन्टेक्स्ट देखिए तो यूएस इस समय अफगानिस्तान के अंदर लंबे समय से उलझा हुआ था, अफगानिस्तान के अंदर अपने ट्रूप्स को विड्रॉ कर लिया है और वो जो रीजनल सिक्योरिटी इश्यूज हैं उसको रीअसेस किया जा रहा है। तो north Korea ये चाहता है कि यूएस का जो ध्यान है वो, वो उसके तरफ भी जाए, मतलब वो ये चाहता है कि जो यूएस का रीजनल सिक्योरिटी कंसर्न है north Korea भी उसके अंदर रहे। वो ट्राई करने की कोशिश कर रहा है, दिखाने की कोशिश कर रहा है और इसीलिए लगातार इस तरह के टेस्ट आपको north Korea के द्वारा देखने को मिलेंगे। और खासकर यहां पर चिंता की बात यही है कि जो आसपास के नेबर्स हैं उनके लिए और स्पेशली ओवरऑल इंटरनेशनल कम्युनिटी के लिए यहां पर दिक्कत हो सकती है। लेकिन ओवरऑल यहां पर एक और रिसेंटली खबर आई थी और मैंने इसके ऊपर एक अलग से वीडियो भी बनाया था कि जो north Korea है it appears to have restarted Yongbyon nuclear reactor. Basically क्या हुआ था कि सैटेलाइट से देखा गया था, जैसे कि आप देख पाएंगे यहां पर ये जो north Korea है, यहां पर ये जो योंगब्योन जगह है वहां पर क्या हुआ था कि जो न्यूक्लियर रिएक्टर है उसको बहुत वर्षों के बाद इन्होंने वापस से स्टार्ट किया है और डर ऐसा लग रहा था कि क्या ये जो न्यूक्लियर रिएक्टर स्टार्ट किया गया है क्या ये किसी और दूसरे देश को तो नहीं दे दिया जाएगा, वो फर्दर प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। तो ये सारे सिनेरियोज आपको देखने को मिल रहे हैं। ओवरऑल आप कह सकते हो कि north Korea के द्वारा कुछ ना किसी ना किसी प्रकार का प्रोवोकेशंस करने की कोशिश की जा रही है और ये वाला जो cruise missile है ये और ज्यादा चिंता बढ़ा देता है। लेट्स सी कि किस तरह से यूएस और बाकी देश इसको रिएक्ट करते हैं, लेकिन अभी के लिए यही खबर थी। यहां पर जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्योंकि हम मिसाइल्स वगैरह की बात कर रहे हैं, क्या आप बता सकते हो, देखिए पिछले साल अक्टूबर के महीने में 2020 में भारत के द्वारा अपना जो फाइटर जेट है सुखोई 30 एमकेआई, उसके थ्रू यहां पर एक एंटी रेडिएशन missile को टेस्ट किया गया था। वो एंटी रेडिएशन missile कौन सा है क्या बता पाएंगे? इसका जो राइट आंसर होगा वो आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहाँ पर डालता रहता हूँ स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर भी आप जुड़ सकते हैं। साथ ही साथ UPSC या फिर किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं तो सिंपली आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूँ आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.